टेबलेट जाई कोलचिन जीरो पॉइंट फाइफ एमजी टेबलेट आज हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे टेबलेट के पारे में जो खास कर गठिया के लिए बहुत ही फाइदेमन थाबित हो सकती है अगर आप भी गठिया जैसे कमभीर बीमारियों से परिशान हैं तो आप अपने डाप्टर की सलाह के निसारी स्टेबलेट का सेवन करके लाब आवस्य देखें यह दवा खास तोर पर गउट गठिया के उपचार के लिए इस्तिमाल के लिए सलाह दी जाती है इस वीडियो में खुराक के बारे में पूरी जानकारी दी गई है इस दवा का सेवन ख देखेंट में सिर्फ दो बार ही आनी सुबह और शाम में ही किया जाता है वो भी डाक्टर के निदेश अनुसार ही इस टेबलेट का इस्तिमाल करें इस दवा के कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं जैसे की दस्त होना मतली सेरदर्द थकान आदि हो सकते हैं इस दवा के दुस्परभाव जल्द ही ठीक हो जाते हैं और इलाज के बाद नहीं रहते हैं अगर ये दुस्परभाव और स्यादा दिगड़ जाएं या फिर ठीक नहीं होते हैं तो आप अपने डॉक्टर से पुरल संपर्ख करें अगर आप पहले से ही कुछ समस्यां हैं तो इस तवा का उपयोग ना करें इससे दुस्परडाम हो सकते हैं जैसे कि आप अगर गुर्दे की बीमारी से पीड़ित हैं या फिर लीवर संबंदित परिशानियों से पीड़ित हैं या फिर्दय रोग संबंदित या एलर्जी जैसे परिशानियों से परिशान हैं तो आप इस दवा का सेवन बिलकुल भी ना करें या आप अपनी डॉक्टर की सलाख की अनुसार ही सेवा का सेवन करें अगर आप सभी लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा ओं तो आप सभी लोग हमारे इस वीडियो को शेयर करें और जعदा से ज्यादा लोगों तक पहुँचाएं हो सकता है कि आपकी एक शेर से किसी का फाइदा हो जाए अगर वीडियो अच्छा लागा हो तो आप सभी लोग हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें वीडियो कौन तो तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया धन्यव कि आप मेंग को हुआ है लोगी कर देखनाय का अगरे लोगोगी आपतक है यू है